आज हम हरी और ताज़ी फ्रेश मेथी से बनाएँगे मटरियाँ। सब्जियों का सीजन चल रहा है तो हरी भरी मेथी ताज़ी फ्रेश मार्केट में आ रही है। आज हम बनाएँगे मेथी से बहुत ही हेल्दी मठरी, साथ में क्रिस्पी भी। हेल्थी इसलिए है क्योंकि हमने यहाँ पर इसके साथ में गेहूँ के आटे का इस्तेमाल किया और घी का इस्तेमाल किया है। और इसे बनाना बेहद आसान है और इसकी शेल्फ लाइफ भी काफ़ी ज़्यादा होती है। दो से तीन महीने तक इसको स्टोर करके हम आसानी से एंजॉय कर सकते हैं। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की ये रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। तो इसकी शुरुआत ही तज्जी और फ्रेश से हुई है। तो यहाँ पर तज्जी और फ्रेश ढाई सौ ग्राम के बराबर मेथी मेथी को मैं लेकर आई थी और इसको मैंने साफ करके अच्छे से धो लिया था। उसके बाद इसको थोड़ा सा चुन्नी में डाल के थोड़ा सा इसका मॉइस्चर हटा लिया था। अब हम इसकी डंडियाँ तो हटा चुके हैं और जो इसमें बाकी नॉर्मल डंडियाँ भी होगी उनको भी हटा लेंगे। हमको यहाँ पर पत्तियों पत्तियों का इस्तेमाल करेंगे। जब भी हम इसकी मठरी खाने के लिए एंजॉय करते हैं तो ऐसा लगता है कि मेथी के पत्ते मुंह में आ रहे हैं। हम कई तरीके से, बहुत सारे इसके हेल्थ बेनिफिट हैं तो कई तरीके से इसका इस्तेमाल करते हैं। इसकी पत्तियाँ खाते हैं, इसकी डंडियाँ खाते हैं, इसकी सीड्स भी खाते हैं और बहुत ही लाभदायक होता है। तो इसकी हर तरीके से हम इस्तेमाल करते हैं। तो आज तज्जी और फ्रेश इसकी हम मठरियाँ बना रहे हैं। तो जैसे आप देख सकते हो मैंने इसकी सारी पत्तियाँ ऐसे ली है, बिल्कुल भी इनमें मॉइस्चर नहीं है, तभी इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ेगी। अगर अगर इनमें मॉइस्चर होगा तो इसकी सेल्फ लाइफ नहीं बढ़ पाएगी। अब पत्ते पत्ते लिए हैं और मैं यहाँ पर साबुती पत्तों का इस्तेमाल कर रही हूँ। चाहिए तो आप इनको थोड़ा सा कट कर सकते हो। ऐसे अच्छे लगते हैं, दिखने में भी बहुत ही अच्छे लगते हैं और इसकी मठरियाँ जो बनेगी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो यहाँ पर बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होगा इसमें। और इसकी डंडियाँ देख सकते हो आप, इसको हम आटे के साथ गूंथ लेंगे या फिर सब्जी में काम में लाएंगे। मैंने यहाँ पर गैस पे एक पैन ले लिया है और गैस कर देते हैं ऑन। अब हम इसमें लेंगे एक चम्मच के बराबर देसी घी। देसी घी डाल देते हैं और डाल देते हैं इसमें ये कटी हुई मेथी। घी में डालने से मेथी का स्वाद दुगना बढ़ जाता है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आ जाता है, इसका खुल के फ्लेवर भी आ जाता है। तो इसमें डाल देंगे और इसमें एक्स्ट्रा मॉइस्चर होगा वो भी सूख जाएगा। वैसे आप देख सकते होंगे बिल्कुल भी इसमें मॉइस्चर नहीं है पत्तियों में। थोड़ा बहुत मॉइस्चर होगा तो थोड़ा हम इसको गैस में हाई फ्लेम पे भूनेंगे और बराबर से अच्छे से भूनेंगे। उसके बाद इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होगा, लगातार इसको भूनना है। दो से तीन मिनट तक अच्छे से लगातार हमने इसको भूनते रहना है। उसके बाद इसकी पत्तियां सूख जाती है और अपने आप ही मॉइस्चर इसमें सूख जाता है। तो सॉफ्ट लिए यहाँ पर आटे में एडजस्ट हो जाता है, जो इसकी मस्त मटरियाँ बनती है खस्ता और कुरकुरी। अब लगाते हैं इसके लिए आटा। आटा लगाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है। अब ले लेते हैं गेहूं का आटा। यहाँ पर मैंने दो कप के बराबर गेहूं का आटा ले रही हूँ और इसी कप से मेजर करके मैं छोटा वाले कप का मेजर कर रही हूँ, तो उसी से यहाँ पर आधे कप के बराबर सूजी, ये बारीक वाली सूजी है, यहाँ पर इसकी जगह मोटी सूजी भी होगी तो चलेगी।
सूजी यहाँ पर खस्तापन भी देगी और कुरकुरा भी बनाएगी, क्योंकि हमने यहाँ पर गेहूँ के आटे का इस्तेमाल किया है। और यदि आप स्किप करना चाहते हो तो स्किप कर सकते हो। साथ में नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। एक चम्मच भर के बड़ी चम्मच लिया मैंने व्हाइट वाले तिल। इसका नटी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। जब भी हम मठरियाँ खाते हैं तो इसका स्वाद और क्रंच भी आता है, तो ज़रूर से डालिएगा। दिखने में भी बहुत अच्छी लगती है और बहुत ही अच्छी होती है यहाँ पर तिल। तो एक चम्मच भर के मैंने काली मिर्च ली है। बच्चों के लिए बनाते हैं क्योंकि वो स्नैक्स के तौर पे दिन भर कुछ कुछ मांगते रहते हैं। सर्दियों का सीजन भी चल रहा है तो यहाँ पर उनका गले के लिए भी और बड़ों के लिए भी। तो काली मिर्च डालेंगे कूट के ऐसे ही, दिखने में भी बहुत अच्छी लगती है। और इसमें यहाँ पर मिर्च का इस्तेमाल कम ही करेंगे तो चलेगा। और फ्लेवर भी बढ़ाने के लिए डाइजेशन में भी हेल्प करेगा अजवाइन। डाल देते हैं यहाँ पर अजवाइन एक छोटी चम्मच के बराबर। अब इसमें जाएगी, यदि आप कलर पसंद करते हो तो ज़रूर से डालिएगा, और यदि आपको पसंद नहीं तो मत डालिएगा, स्किप कर सकते हो। काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है मैंने, तीखी नहीं होती है, बस कलर के लिए। एक चम्मच के बराबर, एक छोटी चम्मच के बराबर। साथ में यहाँ पर हल्दी, आधी चम्मच के बराबर हल्दी भी डालेंगे। दो से तीन चुटकी के बराबर जाएगा हींग। अब बढ़िया से इसको मिला लेंगे। सारे मसाले जितने भी हैं ड्राई मसाले अच्छे से इसको मिला लेंगे ताकि कोने कोने में आटे के साथ अच्छे से मिल जाए और इसका अच्छा सा फ्लेवर आटे में आ जाए। अब यहाँ पर मोइन के लिए डालते हैं घी। घी का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं यहाँ पर। अब बच्चों के लिए बना रहे हैं तो घी का ही इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि स्नैक्स के तौर पे बच्चे कुछ ना कुछ दिन भर मांगते रहते हैं। और हम हेल्थी तरीके से बना रहे हैं, मेथी का इस्तेमाल कर रहे हैं गेहूँ के आटे का, तो घी होना चाहिए यहाँ पर। और यदि आप घी का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो तो बिना फ्लेवर वाला कोई भी तेल का इस्तेमाल कीजिएगा। और क्रम्बल करते हुए अच्छे से इसको मिलाना है जब तक इसमें अच्छे से मोयन ना आ जाए, घी इसमें अच्छे से आटे में ना लग जाए और मुट्ठी बंद होने तक, ताकि इसमें अच्छे से यहाँ पर जैसे मुट्ठी सी बनने लग जाती है आटे की, तो इसमें अच्छे से मोयन आ गया है। अब यहाँ तक हमने इसको मिला लिया है घी से। अब डाल देते हैं यहाँ पर कटी हुई भुनी हुई मेथी। तो इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है और मेथी यहाँ पर सिकुड़ जाती है भूनने के बाद भी। अब इसमें अच्छे से मिला लेंगे आटे में और थोड़ा थोड़ा करके पानी का इस्तेमाल करेंगे और इसका सॉफ्ट आटा लगाएंगे। हमने यहाँ पर सूजी भी डाली है और सूजी को फूलने में थोड़ा पानी भी चाहिए और यहाँ पर समय भी चाहिए। आटा लगने के बाद हम इसको समय देंगे, उससे पहले हम इसको पानी से सॉफ्ट आटा गूंदेंगे। नॉर्मल जैसे हम रोटी के लिए लगाते हैं आटा, उसी तरीके का हमें आटा लगाना है। तो सॉफ्ट ही लगाना है। अच्छे से इसको पंचिंग करनी है, जैसे हम आटे को करते हैं उसी तरीके का। पानी का इस्तेमाल करना है भरपूर मात्रा में और यहाँ पर मेथी का, ताकि सारे मसाले भी इसमें अच्छे से आ जाए।
और यहाँ पर सूजी को फूलने में समय लगता है तो हम इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे 10 से 15 मिनट। आटा यहाँ पर सॉफ्ट लग के तैयार हो गया है और जब तक इसमें सूजी अब्जॉर्ब ना हो जाए 10 से 15 मिनट के लिए ढक करके रख देते इसको। अब यहाँ पर बनाते हैं एक और मोयन, यानी कि डबल मोयन, जिससे यहाँ पर यहाँ खस्ता और कुरकुरी मठरी बनेगी, एक्स्ट्रा खस्ता और कुरकुरी। खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो हेल्थी तरीके से बना रहे हैं तो हेल्थी तरीके से इसमें घी का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर ले रही हूँ गेहूँ का आटा। यदि आपके पास मैदा या कॉर्नफ्लोर होगा तो उससे डालोगे तो बहुत ही अच्छा खस्ता और कुरकुरा बन जाएगा। तो मेरे पास यहाँ पर गेहूँ का ही आटा था, मैं उसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। गेहूँ का आटा का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उससे भी बहुत ही खस्ता और कुरकुरा बनाएगा, इसमें कोई भी बदलाव नहीं है, सेम प्रोसेस होगा और सेम टेस्ट भी आएगा। यहाँ पर घी की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा लग जाती है बस। और डबल जो हम इसके लिए मोयन बना रहे हैं उसे जब हम इसकी मठरियाँ खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं तो इसकी परतें दर परतें बहुत ही अच्छी खुलती है और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, बहुत ही खस्ता और बहुत ही कुरकुरी बनती है। आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है, दोबारा इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। नॉर्मल रोटी से थोड़ी सी बड़ी लोई इसकी तोड़ेंगे। अब जिस भी प्लेटफॉर्म पे हम यहाँ पर इस रोटी को बेलेंगे, मैं यहाँ पर चकले पे बेल रही हूँ, तो थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे। आटा ऑलरेडी सेट हो चुका है, सॉफ्ट है, नॉर्मल जैसे हम नॉर्मल रोटी के लिए बनाते हैं उसी तरीके का इसका आटा भी है। अब हल्के हाथों से दबाव डालते हुए जहाँ तक ये रोटी बेल सके वहाँ तक हमने अच्छे से बेलना है इसको। और सूखा आटा हम इसीलिए डाल रहे हैं इसके लिए ताकि जब हम दोबारा इसमें मोयन डालेंगे तो यहाँ पर आटा बिल्कुल भी ना चिपके। जहाँ तक यहाँ पर रोटी जा रही है उसके हिसाब से हल्के हाथों से रोटी बेलेंगे। यहाँ पर नॉर्मल रोटी से थोड़ी सी मोटी रखनी होती है। अब या तो पिज़्ज़ा कटर ले लीजिएगा या फिर चाकू से ही इसके एक्स्ट्रा पार्ट डालेंगे और इसको आटे के साथ मिला लेंगे और दूसरी बार ये काम में आएगा, या फिर गेहूं के आटे के साथ मिला लेंगे रोटी के साथ। नॉर्मल रोटी के साथ भी डालेंगे तो सारे फ्लेवर है इसमें, मेथी डाली है, घी डाला है और सारे मसाले, तो सारा विटामिन है इसमें। अब इसमें हम यहाँ पर डबल मोयन लगा लेंगे, अच्छे से प्रेसिंग करेंगे, फोल्ड करेंगे और ऊपर से भी ऐसे ही हम मोयन लगा लेंगे। तो इसकी परतें दर परतें जब हम इसकी मठरियाँ खाते हैं तलते टाइम में अलग अलग हो जाती है और खाते चूर चूर हो जाती है मुंह में, तो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। डबल से इसको फोल्ड कर लेते हैं और फिर से बेल लेते हैं और फिर से यहाँ पर लगा लेते हैं मोयन। अच्छे से प्रेसिंग करेंगे, जितना इसमें मोयन रहेगा उतना यहाँ पर खस्ता और क्रिस्पी बनेगी मठरियाँ और खाते टाइम पेटिस की तरह टूटती है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और डबल से इसको फोल्ड कर लेंगे और फिर से इसमें मोयन लगा लेंगे ऊपर से अच्छे से, जितना इसमें मोयन लगेगा उतना यहाँ पर इसकी परतें खुलेंगी। अब क्या करेंगे, बराबर से इसको सेट करेंगे। अब इतना ही हमने इसको बेलना है। हाथों से थोड़ा सा दबाव डालेंगे और थोड़ा से बेलन से, ज़्यादा नहीं बेलना है, हल्के हाथों से।
बस इतना ही बेलना हमने, इससे ज़्यादा नहीं। अब एक्स्ट्रा सॉफ्ट हो चुका है। अब चाकू से या फिर पिज़्ज़ा कटर से आधा इंच की दूरी पर इसको कट कर लेंगे हम। या अपने हिसाब से आप इसको कट कर सकते हो, ट्रायंगल में भी कट कर सकते हो, वो अपनी चॉइस है कि कैसे भी कट कर सकते हैं। मैं इसी तरीके से इनको कट कर रही हूँ और ऐसे मैं यहाँ पर सबको कट कर लूँगी। तो यहाँ पर एक रोटी से तो हमने बना लिया, आगे की जितने भी आटा बचा है उनकी हम ऐसी मठरियाँ बना लेंगे। बस बड़ी सी एक रोटी बेल ली है और सेम इसके एक्स्ट्रा पार्ट हटा लेने हमने और उसको आटे के साथ दोबारा मिला लेंगे। ऐसे बेलते जाएंगे, बस मोयन लगाते जाना है और जितना इसमें मोयन लगेगा उतनी ही खस्ता क्रिस्पी बनेगी। आटे की मात्रा को ध्यान में रखते हुए हमने मोयन बनाया था। यहाँ पर तीन चम्मच के बराबर आटा लगाया, तीन से चार चम्मच के बराबर घी लगा है। और फिर से इसको ऐसे बेल लेंगे तो भरपूर हो जाएगा यहाँ पर मोयन। जितना भी हमने आटा लिया था उसके हिसाब से यहाँ पर मोयन फुल है। और ऐसे मोयन लगाते जाना है, ऐसे यहाँ पर हमने मठरियाँ बेलते जाने हैं। अपने हिसाब से कट भी कर सकते हैं, ट्रायंगल में कट करें या इसी तरीके की मठरी कैसे भी अच्छी लगती है, लेकिन स्वादिष्ट है बहुत। और तज्जे और फ्रेश मेथी से बनाई है। मठरी खाते टाइम ऐसा लगता है जैसे कि मेथी की यहाँ पर पत्तियाँ खा रहे हैं, बहुत ही स्वादिष्ट होती है। और इनको स्टोर करना भी काफ़ी सेल्फ लाइफ है, तो स्टोर करके हम इनको आसानी से रख सकते हैं। जब भी बच्चों के टिफिन हो या फिर टी टाइम स्नैक्स में या फिर कभी भी वो मांगते रहते हैं तो इस तरीके का स्नैक्स रहेगा तो बहुत ही हेल्थी भी है। या अपने लिए चाय के साथ भी कभी भी इंजॉय कर सकते हैं। काफ़ी लोगों को शौक भी होता है मट्ठी वगैरह खाने का, तो तरह तरह की मठरियाँ खा के आप भी बोर हो चुके हो तो ताज़ी और फ्रेश मेथी की यहाँ पर इस्तेमाल करके मठरी बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही लाजवाब। और आजकल ताज़ी और फ्रेश मेथी भी आ रही है तो इसको बनाना तो बनता है, तो ज़रूर से इसको भी बना के ट्राई कीजिएगा आप और इसको एंजॉय कीजिएगा। स्टोर करना भी बेहद आसान है, दो से तीन महीने तक आसानी से इसको हम रख सकते हैं। इनकी सेल्फ लाइफ भी बढ़ चुकी है क्योंकि हमने इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रखा है, अच्छे से भुना है। उसके बाद धोने के बाद भी इसको सुखा रखा था, उसके बाद इसको भून रखा है। मठरियाँ सारी बन के तैयार है। अब हमने यहाँ पर तेल भी गर्म कर रखा है। मैंने यहाँ पर एक पैन में तेल रख दिया था गर्म करने के लिए और तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब गैस का फ्लेम कर देते हैं लो टू मीडियम पे। हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है, नहीं तो एक्स्ट्रा ब्राउन हो जाएंगे, जलने से भी कड़वी भी हो सकती हैं क्योंकि ये मेथी की मठरी है। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम पे रखेंगे और इसको किसी चम्मच से भी बार बार उलटते पलटते रहेंगे। और गहरी कढ़ाई में यदि हम डालते हैं तो इनकी जैसी परतें खुलती है तो टूट भी जाती है, क्योंकि बहुत ही खस्ता और क्रंची बनती है। तो खुले बर्तन में हमने इनको फ्राई करना है, जैसे कि फ्राई पैन में, और उलटते पुलटते रहना है। और जितने एक बार में आएँगे उतने डालेंगे, एक्स्ट्रा ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है इनको। एक जैसे चारों कोनों से हमने यहाँ पर इसको अच्छे से फ्राई करना है। कुछ ही देर बाद ये अच्छे से क्रिस्पी और खस्ता होके बच जाते हैं। अब निकाल देते हैं इनको और ऐसे दूसरे भी बना लेंगे। तो जितनी एक बार में आ जाए उतनी डालना है और ये परफेक्ट बन के तैयार हो गए हैं। तो ऐसे मैं इनको निकाल लेती हूँ और एक्स्ट्रा ऑयल हमने इसका निकाल लेना है। अभी किसी छन्नी में ही रहने दीजिएगा, तब तक मैं और डाल देती हूँ और इनको छन्नी में रख देते हैं। ऐसे हम सारे फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर सारे हमने फ्राई भी कर लिए। और पैन से निकालने के बाद कुछ देर इसको हम छन्नी में रखेंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल जो है निकल जाएगा। उसके बाद ठंडे हो जाएँगे। ठंडा होने के बाद हम किसी एयर टाइट कंटेनर में इनको भरेंगे तो इनकी शेल्फ लाइफ बढ़ गई है और तीन से चार महीने तक अच्छे से इसको एंजॉय कर सकते हैं। चाय के साथ या किसी भी tea time snacks में हम इनको एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही खस्ता और तज्जी मेथी की, फ्रेश मेथी की यहाँ पर मठरियाँ बन के तैयार हैं। आजकल सीजन की मेथी आ रही है, तजी और फ्रेश भी आ रही है, तो ऐसे में यहाँ पर मठरी बनाएँगे तो काफ़ी दिन तक हम इसको स्टोर करके एंजॉय भी कर सकते हैं। तो बहुत ही खस्ता और बहुत ही कुरकुरी यहाँ पर मेथी की मठरी बन के तैयार हो गई है। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे फैमिली और फ्रेंड के साथ भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.